दोस्तों, आप सभी जितने भी तकनीक कार्मिक Jal Jivan Mission के अंतर्गत जुड़े हुए हैं, जितने भी लोग Jal Jivan Mission के अंतर्गत नौकरी कर रहे हैं, चाहे वो कोई भी तकनीक कार्मिक हो, फीटर, मोटर मैकेनिक, उसके साथ पंप ऑपरेटर, इलेक्ट्रीशियन, जितने भी मतलब तकनीक कार्मिक लोग हैं काम कर रहे हैं, उन सभी लोगों की जो ज्वाइनिंग है वो हो चुकी है। लेकिन कई ऐसे जगह है जहाँ पे किसी भी तकनीक कर्मी का ज्वाइनिंग हुआ है तो किसी का नहीं हुआ है। कई लोग जो है अपने गांव में जो पानी के टंकी बन गया है वहां पे काम कर रहे हैं, तो कई लोग अभी तक वहां पे काम नहीं कर रहे हैं, क्योंकि वहां पे हो सकता है जो पानी के टंकी का जो निर्माण है वो नहीं हुआ होगा। लेकिन मैं इस वीडियो में आपको ये चीज़ बताने वाला हूँ, आप थंबनेल में देख ही चुके होंगे कि आप सब जितने भी तकनीक कार्मिक लोग हैं उनमें से कुछ तकनीक कार्मिक के द्वारा ये सवाल सबसे ज़्यादा पूछा जा रहा है कि हमारे ग्राम पंचायत में मेरी जो नियुक्ति हुई थी, लेकिन जो प्रधान है वो अपने जानने वाले का, यानी कि जो उनके संबंधित जो लोग हैं उनका करवा दिए हैं, तो क्या हमारी जो नौकरी है वो चली जाएगी, क्या हमको नौकरी से निकाल दिया जाएगा? इसी पे वीडियो आधारित है, तो आप वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, इसमें आपको एकदम स्पेशल एकदम संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा, तभी आपको समझ में आएगा कि आपको क्या करना होगा। तो मैं आपको बता दूं, तो अगर आपके गाँव में जो है वो पानी के टंकी पर आपकी नियुक्ति हो गई है, यानी कि ब्लॉक स्तर से आपका जो नौकरी है, आपका जो ट्रेनिंग है, जो भी चीज़ है, अगर सारी चीज़ वहाँ पे हो चुकी है, सारी फॉर्मेलिटी पूरा होने के बाद आप अपने ग्राम पंचायत में जाते हैं और काम करने के लिए वहाँ पे जैसे ही जाते हैं तो आपके ग्राम प्रधान द्वारा बताया जाता है कि नहीं, आपकी नियुक्ति नहीं हुई है, आ, मैं अपने कैंडिडेट का करवा दिया हूँ। तो ऐसा कुछ नहीं है। आपको इसमें क्या करना होगा, सबसे पहले आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट्स है, जो भी आपके ब्लॉक स्तर पर ट्रेनिंग हुई है, जो भी आपको सर्टिफिकेट मिला हुआ है, उसका जो फोटोकॉपी है वो करा कर रख लेना है और जो ओरिजिनल है वो भी आपके पास एकदम होनी चाहिए। उसके बाद क्या होता है कि आपके गांव में अगर टंकी का निर्माण हो रहा है तो वहां पे जो भी अधिकारी लोग हैं वो वहां पे जांच के लिए आते रहते हैं, तो उनसे बात कर लेना है। जैसे ही आप बात करेंगे, सारी चीज़ें बताएंगे, तो वहाँ पे प्रायोरिटी के आधार पे आपको ही वहाँ पे रखा जाएगा, ना कि वहाँ पे दूसरे को रखा जाएगा। लेकिन अगर आपके ग्राम पंचायत में जो पानी के टंकी का जो निर्माण हो चुका है और साथ ही आप चाहते हैं कि आप कहाँ पे जाके जो शिकायत है वो करें, तो आपको अपने डीपीएमओ ऑफिस, जो जिला प्रबंधक जो इकाई है, हर जिले में एक Jal Jivan Mission का हेड ऑफिस बना हुआ है जिसे हम डीपीएमओ कहते हैं, जिला प्रबंधक इकाई, वहाँ पे आपको जाना है। वहाँ पे आपको सारी बातें बतानी है। सारी बातें बताने के बाद जितने भी डॉक्यूमेंट्स आपको आ, मिले हुए हैं, यानी कि जो ट्रेनिंग में आपको डॉक्यूमेंट्स मिला है, साथ में जो भी चीज़ आपने फॉर्म फिल किया वो सभी चीज़ आपको वहाँ पे दे देना है। जो भी वरिष्ठ अधिकारी होंगे, वरिष्ठ अधिकारी को देने के बाद वो तुरंत क्या करेंगे वहाँ पे, और एक चीज़ उसमें आपको ध्यान देना है कि आपको एक लेटर लिखना है, मतलब कि एक एप्लीकेशन लिखना है और उस एप्लीकेशन में ये चीज़ दर्शाना है कि सर मैं यहाँ पे योग्य हूँ और मेरी जो नियुक्ति है यहाँ पे इस ग्राम पंचायत में Jal Jivan Mission के अंतर्गत इस पद पे किया गया है। और उस जो एप्लीकेशन जो आप दिए रहेंगे उस एप्लीकेशन के साथ सभी डॉक्यूमेंट्स आप अटैच करके वहाँ के अधिकारी को देंगे।
तो वहाँ से वो सबमिट कर देंगे और फाइनल आपका जो नाम है, जो Jal Jivan Mission का जो पोर्टल है वहाँ पे चढ़ा दिया जाएगा। और जैसे ही वहाँ पे नाम चढ़ता है तो कोई ऐसा नहीं है जो आपका नाम कटवा दे, चाहे वो प्रधान जी हो आपके गांव के या फिर और कोई अन्य व्यक्ति हो। तो यही आपको जो प्रोसेस है वो आपको करना है। अगर ये चीज़ कर लेते हैं तो आपको नौकरी से वहाँ पे नहीं निकाला जाएगा। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो के माध्यम से आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर रखिएगा, इससे ऐसे अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके। और हाँ, वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा, क्योंकि जो अन्य तकनीक कार्मिक लोग हैं वो भी हो सकता है उनको भी प्रॉब्लम हो। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबको मेरा नमस्कार।